आपको मैं बताने जा रहा हूँ तो अच्छा के प्रेगनेंसी या मोटापे के स्ट्रेच माक्स हटाने के सबसे बहतरिन घरेलू उपाए फ्रेंड्स इस जानकारी को बताने से पहले ये मैं आपको बता दूँ कि अगर हमारे यूटूब चैनल लोटस एरवेद इडिया को अगर सबस्क्राइब नहीं किया हो फ्रेंड्स तो प्लीज सबस्क्राइब कर ले क्यूंकि हम इसे चैनल के माध्यम से औज़्दियों की वो सारी जानकारियां लेकर आते हैं जिन्हें आप इस्तमाल कर अपने जीवन में स्वस्त रह सकते हैं जी हाँ स्ट्रेच माक्स सरीर पर बड़ी वा सफेद छिन रिखाय होती हैं जो की प्रिग्नेंसी के समय या फिर अचानक मोटे हो जाने पर पढ़ जाती है कई लड़कें जो जीम में जाकर बॉडी बिल्डिंग के लिए एकसरसाइस करते हैं उन्हें भी या परिशानी कंधे, पीठ या जांगों में हो जाती है कई केसों में तो स्टेच मार्क्स अपने आप ही गायब हो जाते हैं लेकिन जादतर केसों में या नहीं जाते हो सकता है कि जब भी आप साड़ी पहनती होंगी तो या स्टेच मार्क्स बिल्कुल साब दिखाई पढ़ते होंगे तो ऐसे में आप साड़ी पहनना तो नहीं छोड़ सकती हमारी त्वचा दो सतहों में पनी होती है जब कोई महिला गर्बवती होती है या कोई इंसान अचानक मोटा होता है तो हमारी त्वचा में भी खिचाओं आने लगता है ऐसे में त्वचा की बाहरी सता तो खिच जाती है लेकिन आंत्रिक त्वचा इस खिचाओ को लंबे समय तक सहनी पाती और इसके अंदर का टिशू तूटता चला जाता है जिससे त्वचा में स्ट्रेच मार्क्स आ जाते हैं शरीर पर स्ट्रेच मार्क्स तब पड़ते हैं जब स्कीन उवर स्ट्रेच हो जाती है मार्केट में मिलने वाली बहुत सी क्रीम इन स्ट्रेच मार्क्स से निजात दिलाने का दावा करती हैं लेकिन ये ठीक से नहीं कहा जा सकता कि एक क्रीम स्ट्रेच मार्क्स से निजात दि कोई उपाय नहीं है घरेलू नुस्खों को अजमा कर आप आसानी से इन स्टेश मांक्स से छुटकारा पा सकते हैं हम आपको ऐसे ही कुछ बहतरीन घरेलू नुस्खे बता रहे हैं जो स्टेश मांक्स को दूर करने में आपकी मदद करेंगे इन घरेलू नुस्खों से मार्क्स में बेहत फायदेमंद होता है इससे इस्ट्रेश मार्क्स धीरे-दीरे हलके पड़ते हैं और फिर इसकिन से बिलकुल गायब हो जाते हैं एलोवेरा जैल बनाने के लिए आपको एक कप ओलिव ओल, दस विटामिन E कैपसुल और पांच विटामिन E कैपसुल की आवश्यक्ता होती है इन सब को लेकर एक साथ मिक्स करें और पेस्ट बनाएं इस पेस्ट को स्ट्रेश मार्क्स पर लगाएं पेस्ट को स्किन पर तब तक रहने दें जब तक स्ट्रेश मार्क्स पेस्ट को सोक न ले ताजा एलोवेरा का गुदा मसाज करने से त्वचा टोन हो जाती है और इसमें शामिल एंजाइम खराब हो चुगी त्वचा को हटा कर दूसरी त्वचा को हैडरेट करता है निम्बु में प्रकृतिक एशिट पाया जाता है या एशिड त्वचा के मुहां से और दाग धब्बे हटाने के अलावा बहतरिन श्ट्रेच मार्क स्ट्रेटमेंट है निम्बु एक प्रकृतिक प्लेचिंग एजेंट है इसलिए इसके इस्तेमाल से त्वचा का रंग भी निखरता है इसे लगाने के लिए निम्बु को दो टुकडे में काट लिजिए फिर इसे त्वचा पर जहां निसान हो वहां लगा ले इसे कम से कम 10 मिनट तक लगा रहने दे फिर पानी से धोले इसके अलावा निम्बु में खीरे के रस को मिला कर लगाने से निसानों को जल्दी से दूर किया जा सकता है जैतुन के तेल में कई पोसक तक्तो पाये जाते हैं जो की त्वचा के लिए बहुत फायदे मंद होते हैं या एंटी ओक्सिडेंट से भरबूर होता है जिससे या त्वचा पर पढ़ने वाली निसानों से मुक्ति दिलाता है इसका इस्तेमाल करने के लिए जैतुन के तेल को निसानों पर लगाएं और हलकी मालिश करें कई दिनों तक लगातार मालिश से निसानों से मुक्ति पाई जा सकती है इसके साथ ही इस तेल के मालिश से रक्त संचार सही होता है और त्वचा में जमक आती है आलू में त्वचा को नवीनी करन करने के गुन पाये जाते हैं इसमें सभी आवश्यक विटामिन्स और मिनरल पाये जाते हैं जो कि त्वचा के लिए फायदे मंद होते हैं इसे लगाने के लिए सबसे पहले आलू को कद्दू कस करें ताकि इसका रस असानी से निकले, फिर इसे निशान वाले स्थान पर लगाएं, कुछ समय तक लगा रहने दें, बाद में गुर्गुने पानी से धोलें लेवेंडर तेल को अगर दिन में तीन बार स्थेश माक्स पर लगाया जाये तो धिरे धिरे निशान गायब होने लगते हैं, और उसकी जगह पर नई त्वचा आनी लगती है खीरे का रस भी स्टेश माक्स में बहुत फायदय मन होता है, स्टेश माक्स से जल्दी निशात पाने के लिए खीरे के रस में निम्बु की कुछ गुंदे मिलाएं और पेष्ट बनाएं, इसे स्कीन पर जहां स्टेश माक्स है वहां रगडें, इसके बाद हलके गुनवने पानी से धोलें अंडे का सफेद भाग स्ट्रेच मार्ग्स पर लगाएं और सुखने के बाद धोलें इससे स्ट्रेच मार्ग्स हलके पढ़ने लगते हैं अंडे के सफेद भाग में एमिनो एसिड और प्रोटीन होता है इससे स्ट्रेच मार्ग्स जल्दी से ठीक होते हैं तो तो ये थे फ्रेंड्स त्वचा से प्रेग्नेंसी या मुटापे के स्ट्रेश मार्ग्स हटाने के सबसे बहतरीन घेरेलू उपाए अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक और शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना ना भूलें क्यूंकि फ्रेंड्स मैं आपको इसी चैनल के माध्यम से आपके हेल्थ से समंदित वो सारी जानकारिया लेकर आता हूँ जिसे आप यूज कर अपना इलाज खुद कर सकते हैं और इसका भरपूर लाब उठा सकते हैं दोस्तो फ्रेंड्स आप अपना बहुमुल्य सुझाओ हमें कमेंट बॉक्स में लिकर भेज सकते हैं दोस्तो और साथ साथ बीमारियों से समंदित सवाल भी हमसे पूछ सकते हैं हम उसका जवाब जरूर देंगे तो स्वास्त रही है खुश रही है धन्यवाद खैंके दोस्तो